Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 3rd of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 3 October 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन आज हम लोग कोई नया करंट अफेयर डिस्कस नहीं करने वाले हैं, क्योंकि आपको मालूम है आज संडे है और संडे में हम लोग अपने पूरे पिछले सप्ताह का हर बार रिवीजन करते हैं। तो मतलब मंडे से लेकर सैटरडे तक हमने जितना भी डिस्कशन किया है सबका एक छोटा सा रिवीजन लेंगे। बेसिकली ये आपका पूरे सप्ताह का कंपाइलेशन होने वाला है। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय the way दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैं एक चीज़ यहाँ पर इन्फॉर्म ये भी करना चाहूँगा, जो ये पीडीएफ है, इस वीडियो का जो पीडीएफ है, ये वाला जो पीडीएफ आप लोग देख पा रहे होंगे, ये पीडीएफ मैं आप लोगों को अगले संडे में प्रोवाइड करवाऊंगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अगले संडे में आपके पूरे सितंबर के महीने का एक वीडियो भी अपलोड होगा। मतलब पूरे सितंबर के महीने का जितना भी करंट अफेयर है उसका कंपाइलेशन मैं अगले संडे में प्रोवाइड करवाऊंगा और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर ये वाला पीडीएफ भी मिल जाएगा पूरा कंपाइलेशन। ठीक है, तो यहाँ पर टेंशन नहीं लेना, आपको अगले संडे में सारी चीज़ें यहाँ पर सितंबर के महीने के रिगार्डिंग मिलने वाली है। साथ ही साथ आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर देना, एक सेकंड लगेगा वीडियो को लाइक करने में, लाइक करोगे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी मिलता है। चलो फिर शुरुआत करते हैं। हम लोग देखेंगे मंडे से लेकर सैटरडे तक जो भी हमने डिस्कशन किया था। मंडे में हमने सबसे पहला आर्टिकल कवर किया था, इंडिया और यूएई ने मिलकर नेगोशिएशन किया है सेपा को लेकर। अब ये सेपा क्या है? यह है कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। तो इंडिया और यूएई ने मिलकर इस पार्टनरशिप एग्रीमेंट को लेकर डिस्कशन किया था। एग्रीमेंट का नाम मैंने आप लोगों को बता दिया है। आ, ये आर्टिकल आप देख पाओगे पीआईबी से लिया गया था। ठीक है, मैंने सारे सोर्सेज वगैरह सब कुछ कवर करे थे। अब एक बार हम लोग इसको मैप में लोकेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है हमारा महान भारत और इंडिया के कंपैरिजन में यूएई आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। देखो comprehensive economic partnership agreement basically एक टाइप का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मतलब मान लो इंडिया और यूएई के बीच में ये एग्रीमेंट है। अब यहाँ पर इंडिया और यूएई के बीच में जब व्यापार होगा, जब ट्रेड होगा, उसके रिगार्डिंग जो ड्यूटीज लगती हैं, टैरिफ्स लगते हैं, वो नहीं लगाए जाएंगे। तो एक प्रकार का ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है। अब यहाँ पर इस एग्रीमेंट से दोनों कंट्रीज के रिलेशंस, खासकर जो ट्रेड रिलेशंस है, वो ग्रो होते हुए नजर आएंगे। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है यूएई के साथ इंडिया ऑलरेडी यहाँ पर सी ए सी सेपा जो एग्रीमेंट है ये यूएई के अलावा साउथ कोरिया और जापान के साथ भी साइन कर चुका है। तो आप लोगों को एक छोटा सा आइडिया इसके बारे में भी रखना है। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था इंडिया और यूएई के कुछ रिलेशंस के बारे में, जो उसके बारे में आप याद रख सकते हो। यूएई आज के टाइम पर भारत का तीसरा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है अगर हम बात करें व्यापार के मामले में। ये डेटा साल 2019-20 का है। उसके बाद UAE second largest export destination भी है यूएस के बाद।
और उसके बाद आप कह सकते हो कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो petroleum products, precious metal, stone, gems, jewellery, minerals, उसके बाद ये सारी चीज़ें, इन सब चीज़ों का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। ये आप एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। अब मैं कुछ एग्रीमेंट्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हमने देखा ये CEPA agreement, comprehensive economic partnership agreement. इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्रीमेंट्स होते हैं, आपको मालूम होगा। एक होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। क्या होता है मैंने आपको बताया, दोनों कंट्रीज़ के बीच में ये लोग जो भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस होते हैं उनको नहीं प्रोवाइड करवाते। आप कह सकते हो कि जो टैरिफ्स वगैरह होते हैं, ड्यूटीज़ होती हैं, उनके ऊपर छूट दे देते हैं। तो ये होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। उसी प्रकार से प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट ये देखने को मिलता है, ठीक है। आज के टाइम पर इंडिया ने प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट अफगानिस्तान के साथ साथ साइन कर रखा है। यहाँ पर भी जो टैरिफ वगैरह है उसको रिड्यूस कर दिया जाता है, कभी कभी जीरो भी हो जाता है। उसके बाद एक प्रकार का कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन एग्रीमेंट होता है ये वाला। एक यहाँ पर बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी होता है। ये सारे जितने भी एग्रीमेंट्स हैं, इन सब का मेन मकसद यही है कि दोनों कंट्रीज का जो व्यापार है, ट्रेड है, उसको कैसे हम लोग एक्सपैंड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के बारे में। हाल ही में अभी दो बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। पीआईबी का आर्टिकल आप देख पा रहे होंगे। दो नए इंडियन बीचेस हो चुके हैं जिनको इंटरनेशनल ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिल चुका है। वो बीचेस कौन कौन से हैं? एक है कोवलम जो कि तमिलनाडु के अंदर है, दूसरा है एडन बीच जो पुडुचेरी के अंदर है। आज के टाइम पर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि प्रीलिम्स में पूछी जा सकती हैं। यहाँ पर हमने देखा ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। अब ये जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है बेसिकली एक इंटरनेशनल रिकॉग्निशन है। मान लो यहाँ पर अब कोवलम को ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला तो इससे पता चलेगा, ये दुनिया भर में जाना जाएगा कि हाँ ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन बीच भारत के अंदर आपको ये वाला देखने को मिलेगा। आज के टाइम पर टोटल दस बीच हो चुके हैं भारत के अंदर जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। आप लोग इसके बारे में ध्यान रखना। ये ये क्राइटेरिया देखा जाता है और फिर उसके बाद यहाँ पर उन बीचेस को ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दिया जाता है, जैसे कि कौन सा बीच सबसे साफ सुथरा है, वहां पर वाटर क्वालिटी कैसी है, वहां पे बाथिंग की सिचुएशन है या नहीं है, ठीक है, वहां पर कितनी साफ सफाई है और कैसे लोग एजुकेटेड हैं, इन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर यह सर्टिफिकेशन दिया जाता है। इसके बारे में ध्यान रखना। आज के टाइम पर टोटल लगभग दस बीच हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आठ बीच ये हैं और बाकी दो बीच जो कि अभी यहाँ पर ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है, कोवलम और एडन, ठीक है, ये दो बीच हो गए। दो बीच के अलावा आठ बीचेस आपको ये वाला देखने को मिलेंगे, शिवराजपुर, गोगला, कसरकोड, पुडुबिद्री और ऋषिकोंडा, गोल्डन बीच और राधानगर बीच। तो ये सारे बीचेस आपको मैप में भी दिख जाएंगे। यहाँ पर आप लोग ये सारे बीचेस मैप में देख पा रहे होंगे, ठीक है। अभी एडन वाले बीच को और कोवलम बीच को, इन दोनों को अभी ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था जो हल्दी है उसकी नई वैरायटी पाई गई। अब यहाँ पर नई वैरायटी काफ़ी फायदेमंद निकल कर आई है। द हिंदू का ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप कह सकते हो जो नई वैरायटी है वो है केसरी वैरायटी। बोला गया केसरी वैरायटी जो ओडिशा के अंदर पाई गई है, इसके अंदर जो करकमोनाइट का कंटेंट है वो ज़्यादा है। देखो यहाँ पर हल्दी जो होती है जिसको हम लोग टर्मरिक बोलते हैं, उसके अंदर क्या होता है मेन करकमनॉइड, ठीक है। अब यहाँ पर करकमन की वजह से हल्दी पीली होती है और करकमोनाइट के बहुत सारे फायदे होते हैं। अब क्या है यहाँ पर जो ये केसरी वाली वैरायटी है ना, इसके अंदर करकमोनाइट की वैरायटी बहुत, मतलब करकनॉइड की क्वांटिटी ज़्यादा है, प्लस हाई क्वालिटी का करकमोनाइट इसके अंदर देखने को मिलता है। ऑब्वियस ही बात है, अब यहाँ पर करकनॉइड मेन होता है हल्दी के अंदर, अब यहाँ पर इस वैरायटी के अंदर सबसे ज़्यादा है तो ये वैरायटी काफ़ी अच्छी है।
उसके साथ बोला गया कि आज के टाइम पर देखो ये मदद हमारी बहुत करने वाला है। क्यों? क्योंकि इस वैरायटी को हम लोग एक्सपोर्ट कर सकते हैं। क्योंकि आज के टाइम पर आप दूसरी कंट्रीज जो देखोगे, विदेशी कंट्रीज जैसे कि नॉर्थ अमेरिका, यूरोपियन कंट्रीज, इन लोगों को ऐसी हल्दी चाहिए होती है जिसमें करकमिन कंटेंट ज़्यादा होता है। तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास केसरी वैरायटी काफ़ी है, हम लोग इसको एक्सपोर्ट करके इसका पैसा भी कमा सकते हैं। अब बात करते हैं भारत और टर्मरिक के बारे में। देखो भारत के अंदर जो टर्मरिक है वो काफ़ी प्रोड्यूस होता है। इंडिया जो है ना एक one of the leading producer है और एक्सपोर्टर भी है हल्दी का। लगभग अस्सी परसेंट जो हल्दी है दुनिया भर में वो भारत के अंदर ही ग्रो की जाती है। और कौन कौन से स्टेट टॉप पर है? तेलंगाना, महाराष्ट्र, तमिलनाडु टॉप पर है। यहाँ सभी जगह पर सबसे ज़्यादा आपको हल्दी ग्रो होती हुई नजर आएगी। यह हमने डिस्कस किया था। उसके बाद एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था C two nine five M W transport aircraft के बारे में। यह वाला एयरक्राफ्ट आप लोग देख पा रहे होंगे, अभी हम लोग इस वाले एयरक्राफ्ट को खरीद रहे हैं। अब यहाँ पर स्पेन से खरीदा जा रहा है एयरबस डिफेंस और जो स्पेस है स्पेन का, उससे हम लोग इस एयरक्राफ्ट को खरीद रहे हैं। आपको मालूम होगा काफ़ी बार मैंने डिटेल में यहाँ पर डिस्कशन किया है इसके बारे में। और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, हम लोग छप्पन एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं। जो ये वाले एयरक्राफ्ट हैं ये हम लोग छप्पन एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं। छप्पन में से देखो लगभग हमारे पास कुछ एयरक्राफ्ट, लगभग आप कह सकते हो सोलह तो हम लोग डायरेक्टली परचेज करेंगे उस एयरबस डिफेंस से, और जो चालीस एयरक्राफ्ट है वो हम अपने कंट्री के अंदर खुद असेंबल करने वाले हैं। ये भी आपको याद होगा, डिटेल में मैंने समझाया था। जो ये C two nine five M W aircraft है बेसिकली इसकी जो कैपेसिटी है वो पाँच से दस टन तक की कैपेसिटी है, और ये हमारे पुराने वाले प्लेन को रिप्लेस करेगा। पुराना वाला प्लेन कौन सा है? वो है एवरो सेवन फोर एट प्लेन, इसको रिप्लेस करता हुआ ये नजर आने वाला है। ये हमारा पुराना वाला प्लेन है और नया वाला प्लेन कौन सा खरीद रहे हैं, वो ये वाला खरीद रहे हैं। इसकी कैपेसिटी भी ज़्यादा है, आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर इस प्रोजेक्ट के एग्जीक्यूशन के बारे में बात करें तो मैंने आपको बताया सोलह एयरक्राफ्ट तो हम लोग डायरेक्टली खरीद लेंगे एयरबस से, बाकी जो चालीस एयरक्राफ्ट हैं उनको हम अपने कंट्री के अंदर खुद बनाने वाले हैं और उसमें मदद करेगा हमारा टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड। तो यहाँ पर ये आपको मालूम होगा। अब इस डील का बहुत कुछ फ़ायदा भी है। बहुत कुछ फ़ायदा यह है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट है वो बनाया जा रहा है इंडिया के अंदर और उसको प्राइवेट सेक्टर पहली बार बना रहा है, मतलब प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन देखने को मिल रहा है। प्लस उसके बाद हमारा जो आत्मनिर्भर भारत अभियान है उसको भी बूस्टअप मिलेगा। क्यों? क्योंकि आज के टाइम पर जब हम अपने कंट्री के अंदर ये डिफेंस इक्विपमेंट को बनाएंगे तो ऑब्वियस ही बात है हम अपने पैरों पर खड़े हो रहे हैं। क्योंकि होता क्या है, हम लोग नहीं तो बहुत सारी कंट्रीज से हम लोग इन डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल रशिया से परचेज करते हैं, फ्रांस से परचेज करते हैं, यूएस से परचेज करते हैं। अब ये डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, ठीक है। देखो डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, ये भी यहाँ पर इस चीज़ के बारे में मेंशन किया है। प्लस यहाँ पर जब प्रोडक्शन होगा कंट्री के अंदर तो रोजगार वगैरह भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। ये कुछ फायदे हैं। अब हमने उसके बाद बात करा था साइक्लोन गुलाब के बारे में। अभी हाल ही में साइक्लोन गुलाब देखने को मिला। ये साइक्लोन ने काफ़ी हद तक तबाही मचाई है, इसका अलर्ट देखने को मिला था। और आप कह सकते हो ये साइक्लोन गुलाब को नाम किसने दिया है, ये आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। कौन सी कंट्री ने इस साइक्लोन गुलाब का नाम दिया है, ठीक है। साइक्लोन गुलाब कहाँ पे आया था? ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश वाले रीजन के अंदर हिट हुआ था।
ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है। अब मैंने आपको समझाया था ट्रॉपिकल साइक्लोन कौन से होते हैं। देखो ट्रॉपिकल साइक्लोन वो साइक्लोन होते हैं जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में आते हैं, उनको हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं। अब देखो यही जो सेम साइक्लोन है जब ये साउथ अमेरिका की साइड होता है ना तो इसको हम लोग हरिकेन बोलते हैं। होता ये साइक्लोन ही है, लेकिन इंडिया की साइड होता है तो इसको हम लोग साइक्लोन बोलते हैं। और उसका जब यही साइक्लोन जापान या फिर चाइना की साइड आता है तो इसको हम लोग टाइफून बोलते हैं। और यही साइक्लोन जब ऑस्ट्रेलिया की साइड आता है तो हम इसको विली विलीज बोलते हैं। और ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा था कि ऑस्ट्रेलिया के साइड जो साइक्लोन आता है उसका नाम क्या है। ओके, अब हम बात करते हैं साइक्लोन कैसे बनता है। तो आपको मालूम होगा जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, एक बार मैं क्लियर कर देता हूं उसको, फिर उसका हम लोग थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे। ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, इसके बीच में क्या है, इक्वेटर। और आपको मालूम होगा जो सन की रेज है वो डायरेक्ट किस पे पड़ती हैं, इक्वेटर पर पड़ती हैं। अब सन की रेज इक्वेटर पर पड़ेंगी तो पानी गर्म होगा, जो ओशन का पानी है, अब ओशन का पानी गर्म होगा, इवेपोरेशन होगा, भाप उठेगी। जब भाप ऊपर उठेगी तो ठंडी हवा में जब मिलेगी तो इस भाप में से लेटेंट हीट रिलीज होगी। क्या लेटेंट हीट निकल कर आएगी। जब लेटेंट हीट निकल कर आई तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बादल बनते हैं। अब बादल बनेंगे तो ऐसा प्रोसेस ये चलता रहता है, नीचे एक लो प्रेशर एरिया बनता रहता है और फिर ये जो लो प्रेशर एरिया जब बनेगा तो हाई प्रेशर वाला एरिया लो प्रेशर की तरफ भागेगा और इस प्रकार से यहाँ पर ये प्रोसेस चलता रहता है। और यहाँ पर इस प्रकार से ये हवा की गति पकड़ लेती है और यहाँ पर ये एक साइक्लोन, एक तूफान बन जाता है। और तूफान आप कह सकते हो जब ये बन जाता है तो अलग अलग कंडीशन में देखने को मिलता है। जब भी हवा की स्पीड ज़्यादा तेज होगी वो उतना ही खतरनाक होगा, जब भी हवा की स्पीड कम होगी वो उतना कम खतरनाक होगा साइक्लोन। आपको ध्यान रखना है। जो सबसे खतरनाक साइक्लोन होता है उसे हम लोग सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म बोलते हैं, जो सबसे कम खतरनाक साइक्लोन होता है उसको डिप्रेशन बोलते हैं। ये आपको एक आइडिया रखना है। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था Arjun M K one A main battle tanks के बारे में। ये वाले जो बैटल टैंक है बेसिकली इसको हम अपनी कंट्री के अंदर बनाने वाले हैं। इसका ऑर्डर हमारे डीआरडीओ ने प्लेस कर दिया है। लगभग बोला गया सात हज़ार पाँच सौ तेईस करोड़ रुपए का यह ऑर्डर रखा गया है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग लगभग एक सौ अठारह, one hundred and eighteen indigenous Arjun M K one main battle tanks को बनवा रहे हैं और इसका ऑर्डर हमने दे दिया है। ये टैंक्स हमारे पास जल्दी आएंगे। इसको बनाएगा कौन? इसको डीआरडीओ बना रहा है, प्लस उसके बाद combat vehicles research and development establishment बना रहा है। इसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखो ये कहीं ना कहीं हमारे वापस से आत्मनिर्भर भारत अभियान को बूस्टअप करेगा। हम अपने कंट्री के ऊपर खुद डिपेंड हो रहे हैं, ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था अमोनियम नाइट्रेट के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लाए गए हैं। आपको मालूम होगा अमोनियम नाइट्रेट क्या है, एक केमिकल है और ये एक बहुत विस्फोटक केमिकल है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कुछ आपको दृश्य दिख रहा होगा, ये दृश्य है लेबनान का। लेबनान एक कंट्री है, वहां पर आपको मालूम होगा पिछले साल एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था जिसको हम लोग बोलते हैं बेरुत ब्लास्ट या फिर बेरुत एक्सप्लोजन। और लेबनान की कैपिटल है बेरुत, वहीं पर यह एक्सप्लोजन हुआ था। और आप कह सकते हो ये एक्सप्लोजन कुछ इस प्रकार से दिख रहा था। और पता है ये जो एक्सप्लोजन हुआ है ये इसके अंदर ये अमोनियम नाइट्रेट भरा पड़ा है। यहाँ पर अमोनियम नाइट्रेट स्टोर करके रखा गया था, उस अमोनियम नाइट्रेट में आग लगी और आग लगने के बाद ये ऐसा विस्फोट हुआ और इस विस्फोटक की वजह से बहुत नुकसान हुआ, बहुत सारे लोगों की जान गई थी। तो इसी वजह से, इसी चीज़ को देखते हुए, इससे एक सीख लेते हुए भारत ने अमोनियम नाइट्रेट के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस जारी करे। अब बात करते हैं आर्टिकल Indian Express का था, हम देखेंगे रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या थे। ये रूल ये था कि मान लो जब भी आपको अमोनियम नाइट्रेट, मान लो कंट्री के अंदर हमारे भारत के पास अमोनियम नाइट्रेट आ रहा है, अब हम लोग उसका क्या करेंगे, हम अपना जो भी पोर्ट होगा, जो भी बंदरगाह होगा, उसके लगभग 500 मीटर पीछे ही उसको स्टोर किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया, देखो जो भी हमारे पास स्टोर कर रखा हुआ है, जो भी हमने अमोनियम नाइट्रेट को सीज किया है, उसकी ऑक्शनिंग की जाएगी, उसके एक तरीके से नीलामी वगैरह की जाएगी, ठीक है, उस पर बोली लगवाई जाएगी। उसके बाद बोला गया हम बहुत सारे प्रोविजन ऐसे लगेंगे, लेकर चलेंगे जो कि कहीं ना कहीं आग को रोकें। देखो होता है क्या है ना, जहाँ पे अमोनियम नाइट्रेट बहुत सारा है वहाँ पे आग लगनी ही नहीं चाहिए। हम इसी चीज़ के ऊपर फोकस रखेंगे कि वहाँ पर आग न लगे। अगर आग लगती है तो अमोनियम नाइट्रेट में आग पकड़ेगी, ये जलेगा थोड़ा सा और फिर उसके बाद ये विस्फोट हो जाएगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर भी हमारा फोकस रहा है। ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस अपनाए गए हैं। अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होता है ये आप लोग देख पा रहे होंगे, N H four N O three हमने डिटेल में डिस्कस किया था। अमोनियम नाइट्रेट का एग्रीकल्चर फर्टिलाइजर में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ये भी हम लोगों ने देखा था, ठीक है। और इससे बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजन भी बनाए जाते हैं और जो उसको हम लोग बोलते हैं बड़े बड़े मतलब विस्फोटक जो एक तरीके से एक्सप्लोजन होते हैं, जैसे कि आर डी एक्स हो गया, टी एन टी हो गया, इन सभी के अंदर अमोनियम नाइट्रेट की जरूरत पड़ती है। हम लोग विस्फोटक बड़े बड़े बॉम्ब्स यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था अरोमा मिशन के बारे में, अरोमा मिशन और फ्लोरिकल्चर मिशन के बारे में। तो ये न्यूज़ में क्यों था, यहाँ पे आप देख पाओगे ये आर्टिकल पीआईबी से लिया गया था। यहाँ पर जो हमारे union home minister for state science and technology हैं, इन्होंने यहाँ पर अरोमा डेयरी इंटरप्रेन्योरशिप को एक तरीके से लॉन्च किया। यहाँ पर मेन फोकस ये था कि जो अरोमा मिशन है, देखो इसको कहीं ना कहीं पर्पल रिवॉल्यूशन भी बोला गया। पर्पल रिवॉल्यूशन मतलब ये जो आपको पर्पल कलर का फूल दिख रहा है, इसको हम लोग लेवेंडर का फूल बोलते हैं। अब जो लेवेंडर है इसकी ग्रोथ होगी, इसको ग्रो किया जाएगा तो पर्पल रिवॉल्यूशन इसको बोला गया। अब यहाँ पर लेवेंडर का इस्तेमाल कहाँ पे होता है उसको मैं आप आगे बताऊंगा। उससे पहले इस अरोमा मिशन के बारे में जान लेते हैं। तो जिस अरोमा मिशन को अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, इस मिशन का मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो अरोमेटिक क्रॉप्स होते हैं उनको कल्टीवेट करना। अरोमेटिक क्रॉप्स ऐसे क्रॉप होते हैं जिन जो कि खुशबूदार होते हैं, ठीक है। आप कह सकते हो जो भी ऑयल्स होते हैं, हम लोग बहुत सारे ऑयल्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे खुशबू वाले ऑयल्स का इस्तेमाल करते हैं। हम लोग खुशबू बहुत पसंद है, तो वो खुशबू कहाँ से आती है, वो अरोमेटिक प्लांट से आती है। तो अरोमेटिक प्लांट्स का कल्टीवेशन होना, उसको अरोमा मिशन के अंदर रखा गया। प्लस यहाँ पर इसी को हम लोग लेवेंडर का कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा देना, इसको हम लोग पर्पल रिवोल्यूशन बोलते हैं। और इसका इस्तेमाल भी कहीं ना कहीं कहाँ पर होता है, खुशबू देने में, एसेंशियल ऑयल्स के अंदर यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर इस पूरे के पूरे मिशन को लॉन्च कौन कर रहा है, तो नोडल एजेंसी जो कि देखेगी वो यहाँ पर सी एस I R है, central institute of medical and aromatic plants Lucknow वाली यहाँ पर ब्रांच आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो अरोमेटिक प्लांट्स होते हैं, खुशबूदार क्रॉप्स होती हैं, जैसे जैसे कि यहाँ पर लेवेंडर हो गया, डमास्कस, उसके बाद डमास्क रोज हो गया, उसके बाद यहाँ पर मुश्क बाला हो गया, और भी ऐसे बहुत सारी अरोमेटिक प्लांट्स आपको देखने को मिल जाती हैं।
अभी इसका सेकंड फेज लॉन्च किया गया। अब हम लोग अरोमेटिक प्लांट्स का ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ करेंगे और प्लस इनसे हम लोग बहुत इनकम भी जनरेट करने वाले हैं। फ्लोरिकल्चर मिशन क्या होता है? देखो फ्लोरिकल्चर मिशन को भी लॉन्च किया गया। इसमें क्या होता है कि हम लोग जो गार्डन्स होते हैं उनको मेंटेन करके चलते हैं, उनके एरिया को मेंटेन करके उनको एक प्रोटेक्शन देते हैं। इस वजह से इसको फ्लोरिकल्चर मिशन बोला जाता है। और इन सब चीज़ों को अरोमेटिक मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए, फ्लोरिकल्चर मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए सरकार हमारी बहुत सारे और भी इनिशिएटिव चलाती है। बहुत सारी एजेंसीज हैं हमारे पास, वो सारी एजेंसी ये हैं, ठीक है। सी एस I R हो गया, आई सी आर, के वी आई सी, ये सारी एजेंसी क्या करती हैं? ये सारी एजेंसी कहीं ना कहीं अरोमेटिक प्लांट्स और फ्लोरिकल्चर मिशन को ग्रो करने में मदद करती हैं, इसको इंप्लीमेंट करने में मदद करती हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, हाल ही में जीएसटी काउंसिल की मीटिंग देखने को मिली थी और ये पैंतालीसवीं जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी। काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया था, Indian Express का ये आर्टिकल था। अब यहाँ पर सबसे पहले हमने ये देखा था, देखो जीएसटी काउंसिल की जब भी बात आती है तो काउंसिल के बारे में समझ लेना। जीएसटी काउंसिल एक बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक बॉडी है। इसके बारे में आर्टिकल 279 ए के अंदर मेंशन्ड है सारी चीज़ें। ओके, अब जब भी मीटिंग होती है तो उसके अंदर यूनियन गवर्नमेंट मतलब जो केंद्र सरकार है और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलकर यहाँ पर डिस्कशन करते हैं कि हाँ जैसे जीएसटी को किस प्रकार से चलाना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और अभी जो मीटिंग हुई थी इसके अंदर बहुत कुछ डिस्कशन लिया गया। यहाँ पर जीएसटी के अंदर बहुत सारी चीज़ों के ऊपर छूट दी गई थी जो अभी मीटिंग हुई है। क्या क्या छूट दी गई थी आपको मालूम होगा। देखो बहुत सारी मेडिसिन है और एक मेडिसिन का नाम दिया गया टोसिलिजुमाब। अब जो ये वाली मेडिसिन है इसके ऊपर बोला गया छूट देंगे हम लोग, इकतीस दिसंबर तक छूट देने वाले हैं, इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा, थोड़ा टैक्स रेट कम लगेगा। उसी प्रकार से मस्कुलर एट्रोफी ड्रग्स जो है इसके ऊपर छूट दी गई। उसके बाद जहाँ पे हम लोग जो एयरक्राफ्ट किराए पे लेते हैं दूसरी कंट्री से उसके ऊपर आईजीएसटी पर छूट दी गई। और इनसे इन्होंने यहाँ पर एक नया डेवलपमेंट ये करा, जो फूड डिलीवरी ऐप्स हैं, फूड डिलीवरी ऐप मतलब स्विगी हो गया, उसके बाद जोमेटो हो गया, ये लोग कहीं ना कहीं जीएसटी को कलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया इस मीटिंग के अंदर। उसके बाद जो फोर्टिफाइड राइस होता है, फोर्टिफाइड राइस मतलब ऐसे चावल जिनके अंदर न्यूट्रिशन अलग से ऐड किया जाता है, उनके ऊपर भी यहाँ पर टैक्स कम कर दिया गया। अठारह परसेंट जीएसटी लगती थी, अठारह से कम करके यहाँ पर इसको पाँच परसेंट किया गया। उसके बाद जो कैंसर ड्रग होता है कीट्रूडा, उसके ऊपर जीएसटी को कम किया, बारह परसेंट से पाँच परसेंट किया। तो यहाँ पर आप कुछ चीज़ें देख पा रहे होंगे कि जीएसटी के अंदर बहुत सारा रिलैक्सेशन दिया गया था। और इस मीटिंग के अंदर एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये था कि पेट्रोल और डीजल को जीएसटी रिजीम के अंदर नहीं रखा गया था। ये भी आप लोग को ध्यान रखना है, इसको जीएसटी के अंदर नहीं रखा गया था। एक छोटा सा आइडिया डेफिनेटली आपको रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था वर्ल्ड राइनो डे के बारे में। हाल ही में वर्ल्ड राइनो डे को सेलिब्रेट किया और Indian Express ने आर्टिकल कवर किया था। आसाम सरकार ने इसी चक्कर में वर्ल्ड राइनो डे पर क्या करा, लगभग ढाई हज़ार राइनो के जो सींग होते हैं, जो हॉर्न्स होते हैं, उनको जलाया था। क्यों जलाया था? तो यहाँ पर सरकार का कहना था, असम सरकार का कहना यह था कि जो ये हॉर्न्स को जलाया गया है ये इसलिए जलाया गया ताकि लोग यहाँ पर जो राइनो है, राइनो की हॉर्न्स के चक्कर में राइनो को मार देते हैं, ठीक है, राइनो का शिकार किया जाता है सिर्फ और सिर्फ उसके सींग की वजह से। तो यहाँ पर असम सरकार कहना ये चाहती है सींग का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, सींग का कोई रोल नहीं होता है, इसी वजह से इन सींग को जलाया था असम सरकार ने। ओके, वर्ल्ड राइनो डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? बाईस सितंबर को ऑब्जर्व किया जाता है, हमने डिस्कस किया था।
अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसको एक तरीके से पहली बार अनाउंस किया गया वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा। आज के टाइम पर लगभग पांच स्पीशी पाई जाती हैं, पांच प्रजातियां राइनो की। वो पांच प्रजातियां कौन कौन सी हैं? एक है white rhino, black rhino, greater one rhino, Javan और उसके बाद सुमत्रन राइनो। तो ये पांच प्रजातियां पाई जाती हैं, आप लोगों को इसके बारे में भी ध्यान रखना है। इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा प्रजाति पाई जाती है वन हॉर्न राइनो वाली, आपको ध्यान रखना है। अच्छा ये बता दो, वन हॉर्न राइनो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा कौन से नेशनल पार्क में या मतलब कौन से वाले स्टेट के अंदर पाया जाता है? प्लस आज के टाइम पर भारत बहुत सारे एफर्ट्स लगा रहा है इन राइनोस को बचाने के लिए, इन राइनोस को प्रोटेक्ट करने के लिए। आपको मालूम होगा वो ये सारे एफर्ट्स हैं। New Delhi declaration on Asian rhinos 201, उसके बाद DNA profiles of all rhinos, rhino national rhino conservation strategy, Indian rhino vision 2020। ये कुछ यहाँ पर राइनोस के लिए, राइनो को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने के लिए इनिशिएटिव चलाए गए। उसके बाद एक आर्टिकल चर्चा में था draft personal data protection bill करके, ये आर्टिकल द हिंदू के अंदर था। देखो अभी क्या है, जो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल है इसको वापस से रीओपन किया जाएगा, इसके ऊपर वापस से डिस्कशन होगा और यहाँ पे बोला गया है एक रिपोर्ट सबमिट करी जाएगी आने वाले टाइम पर पार्लियामेंट के विंटर सेशन में। अब ये बिल के बारे में मैंने आपको बताया था। देखो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, ये बिल इसलिए लाया गया था ताकि आपका जो पर्सनल डेटा है उसको एक प्रोटेक्शन दे सके हमारी सरकार, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, सरकार आपका ये डेटा ले सकती है। देखो सरकार का मेन फोकस है जो पर्सनल डेटा है यह आपका इसी कंट्री में रहे, एक दूसरी कंट्री में ना पहुंच सके, ये यहाँ पर मेन फोकस रखा गया। पर्सनल डेटा में आपका बहुत कुछ आता है, जैसे कि इंडिविजुअल का जैसे आइडेंटिफाई, उनका नेम, एड्रेस, ये सारी चीज़ें आ गई। और इसके अंदर सेंसिटिव पर्सनल डेटा भी आता है। पर्सनल डेटा तीन प्रकार का होता है, एक तो पर्सनल डेटा जो मैंने आपको बताया, आपका नाम, एड्रेस। दूसरा होता है सेंसिटिव पर्सनल डेटा, जैसे कि हेल्थ रिलेटेड कुछ हो गया, सेक्सुअल ओरिएंटेशन क्या है, बायोमेट्रिक, ट्रांसजेंडर स्टेटस, ये सब यहाँ पर सेंसिटिव पर्सनल डेटा के अंदर आता है। उसके बाद आता है कुछ क्रिटिकल पर्सनल डेटा। अभी जो क्रिटिकल पर्सनल डेटा है ना, बेसिकली यहाँ पर बोला गया ये कुछ ऐसा मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा होता है। यहाँ पर गवर्नमेंट जो है कभी भी इसको डीम कर सकती है, जैसे मिलिट्री और नेशनल सिक्योरिटी डेटा हो गया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। इस डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए ये बिल लाया गया था, लेकिन बिल आज के टाइम पर सही से इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। अब यहाँ पर इस बिल को सही से यहाँ पर रेटिफाई किया जाएगा, उसके बाद इंप्लीमेंट करने की बात की गई है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था हम्बोल्ट पेंगुइन के बारे में। हम्बोल्ट पेंगुइन पहली बार भारत के अंदर जो मुंबई है, ठीक है, वहाँ पर उसका जो एक बाइकुला जू है वहाँ पर ये पेंगुइन लाए गए हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। तो हम्बोल्ट पेंगुइन, इनके बारे में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया था। एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एनवायरनमेंट काफ़ी डायनामिक पोर्शन है, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है। जो हम्बोल्ट पेंगुइन है या फिर स्पेनिस्कस हम्बोल्ती है, एक तरीके से ये मीडियम साइज स्पीशी है, मतलब मीडियम साइज की स्पीशी आपको देखने को मिल पाएगा। एक तरीके से यहाँ पर लार्ज बेयर स्किन पैचेस होते हैं इनके ऊपर। उसके बाद आप देख पा रहे होंगे जो यहाँ पर ये जो पेंगुइन्स हैं बेसिकली इनकी खास बात यह है कि गर्मी में भी रह सकते हैं। अधिकतर पेंगुइन क्या रहते हैं, ठंड में रह पाते हैं, लेकिन ये गर्मी में भी रह सकते हैं। प्लस यहाँ पे बोला गया ये पेंगुइन सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं चिली और पेरू पर। चिली और पेरू कहाँ पर है, तो ये साउथ अमेरिका का मैप है। यहाँ पर आपको चिली देखने को मिलेगा, यहाँ पे पेरू देखने को मिलेगा। इस वाले एरिया में सबसे ज़्यादा ये पेंगुइन रहते हैं, तो यहीं से मुंबई में लाए गए हैं, आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, हाल ही में क्वाड कंट्री का पहला फर्स्ट इन पर्सन मीटिंग हुआ है। एक ऐसा मीटिंग जहां पर जो इन लोग ये लोग हैं, इन लोगों ने आपस में मिलकर बैठकर बातचीत करी थी। तो ये फर्स्ट इन पर्सन मीटिंग के अंदर क्या क्या डिस्कशन हुआ था मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। Indian Express का आर्टिकल है। बाय the way quad क्या है आप सभी लोगों को अब बहुत अच्छे से मालूम होगा। क्वाड चार कंट्रीज का ग्रुप है और वो कंट्रीज कौन कौन सी हैं, वो है इंडिया, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, देन उसके बाद यहाँ पर जापान और तीसरा सॉरी चौथा यहाँ पर यूएसए। तो यहाँ पर इन चार कंट्रीज का ग्रुप है। अब इसको क्वाड क्यों बोला गया है? क्वाड मतलब देखो एक शेप जिसकी यहाँ पर चार साइड्स हो, ठीक है, एक ऐसी फिगर जिसकी चार साइड हो, इसको हम लोग क्वाड बोलते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से चार कंट्रीज का ये ग्रुप बन जाता है जिसको क्वाड नाम दिया गया है। ये क्वाड ग्रुप लगभग 2008 के बाद से यहाँ पर बनना चालू हुआ था। उसका जो इसको प्रॉपर शेप मिली है 2017 के बाद से प्रॉपरली काम करना इसने चालू किया। और यहाँ पर क्वाड का मेन काम यह है जो इंडो पैसिफिक वाला रीजन है वहाँ पर पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन करना। और क्वाड कंट्रीज के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, एक अभ्यास होता है, आपको मालूम होगा, मालाबार नेवल एक्सरसाइज यहाँ पर इन कंट्रीज के बीच में देखने को मिलती है, ये भी आपको आइडिया होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो भी क्वाड समिट हुई है, जो भी चारों लीडर्स ने बातचीत करी है, इंडिया से प्राइम मिनिस्टर गए थे नरेंद्र मोदी जी, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन, जापान के योशिहिदे सुगा और यूएस के जो बाइडन, इन चारों के बीच में डिस्कशन हुआ। सबसे पहला डिस्कशन अफगानिस्तान को लेकर किया गया। अफगानिस्तान के अंदर सिचुएशन काफ़ी ख़राब है, कैसे मेंटेन कर सकते हैं, इसको लेकर बातचीत की गई। उसके बाद क्वाड वैक्सीन इनिशिएटिव लिया गया, मतलब कि बोला गया जो चारों कंट्रीज है ये मिलकर दुनिया भर में वैक्सीन प्रोवाइड करवाएंगी। 1.2 बिलियन कोविड 19 वैक्सीन डोजेस दिया जाएगा दुनिया भर में। उसके बाद यहाँ पर एक build back better health security करके यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इन्होंने बोला देखो बहुत सारी बीमारियां हैं जैसे कि इन्फ्लुएंजा, सर्वेलेंस, ऐसी बीमारियां हैं, तो इन्फ्लुएंजा वगैरह को टैकल करने के लिए यहाँ पर चारों कंट्रीज मिलकर काम करेंगी। उसके बाद इन्होंने बोला क्वाड इंफ्रास्ट्रक्चर कोऑर्डिनेशन ग्रुप, मतलब चारों कंट्रीज मिलकर कहीं ना कहीं जो छोटी मोटी कंट्रीज हैं, कहीं ना कहीं ऐसी कंट्रीज जहां पर विकास बहुत कम है, अगर उनको इन्वेस्टमेंट की जरूरत है तो यहाँ पर क्वाड कंट्रीज सामने आएंगी और वहां पर इन्वेस्टमेंट करेंगी और इस प्रकार से चाइना को टैकल किया जाएगा। ओके, साथ ही साथ इन्होंने क्लाइमेट चेंज को लेकर बातचीत करी, ग्रीन शिपिंग नेटवर्क को लेकर डिस्कशन किया गया था, हाइड्रोजन पार्टनरशिप को लेकर डिस्कशन किया, कैसे हम लोग यहाँ पर क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकते हैं। उसके बाद क्लाइमेट चेंज को लेकर बातचीत हुई। इसके बाद एक यूनिक पॉइंट यह था क्वाड फेलोशिप। यहाँ पर उन्होंने बोला जो चारों कंट्रीज हैं, चारों कंट्रीज में से पच्चीस पच्चीस स्टूडेंट्स को निकाला जाएगा। टोटल कितने हो गए, सौ स्टूडेंट्स हो गए। ये सौ स्टूडेंट्स यूएस की एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ये परस्यू करेंगे स्टेम को, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स प्रोग्राम की तरफ। ये मतलब कि यहाँ पर कहीं ना कहीं इनोवेशन की तरफ इनको बढ़ाया जाएगा। उसके बाद दोनों कंट्रीज के बीच में टेक्नोलॉजीज को डिस्कशन हुआ, फाइव जी टेक्नोलॉजी को लेकर साथ में मिलकर काम करेंगे। जो साइबर अटैक होते हैं उन साइबर अटैक को साथ में मिलकर ये कंट्रीज टैकल करेंगी। प्लस यहाँ पर जो सैटेलाइट डेटा होता है ये चारों कंट्रीज मिलकर आपस में सैटेलाइट डेटा को शेयर करेंगी। ये डिस्कशन हुआ था क्वाड में।
उसके बाद एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था डार्क एनर्जी के बारे में। Indian Express का ये आर्टिकल है। आपको मालूम होगा हाल ही में एक एक्सपेरिमेंट हुआ है। देखो डार्क एनर्जी नाम की कोई चीज़ है, ठीक है, और एक डार्क मैटर के नाम की कोई चीज़ है। दोनों क्या होते हैं मैं बहुत, बहुत ही सिंपल शब्दों में समझाऊंगा आगे। अब हुआ क्या था, हाल ही में एक एक्सपेरिमेंट हुआ। एक्सपेरिमेंट इटली के अंदर हुआ है और वो उस, उस एक्सपेरिमेंट का नाम है जीनॉन वन टी। एक्सपेरिमेंट का क्या नाम है, जीनॉन वन टी। और इस एक्सपेरिमेंट में पता ये चला कि जो डार्क एनर्जी है वो थोड़ी सी डिटेक्ट करी गई है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे डार्क एनर्जी क्या होती है एग्जैक्टली। Indian Express का आर्टिकल है। सबसे पहले आपको समझना होगा पृथ्वी पर या फिर पूरे दुनिया में आप जो भी चीज़ें देख सकते हो, आप मोबाइल की स्क्रीन देख रहे हो या कुछ भी देख सकते हो, मोबाइल की स्क्रीन, सामने आपका बेड, टेबल, कुछ भी हो जो भी आप देख रहे हो, या फिर आप सितारे, जो भी आप पूरा सोलर सोलर सिस्टम देख रहे होंगे, अर्थ, जुपिटर, जो भी आपका कुछ भी देख रहे हो, जितनी भी चीज़ आप देख पा रहे हो इस पूरे यूनिवर्स के अंदर, वो सिर्फ और सिर्फ यूनिवर्स का पाँच परसेंट है। मतलब पाँच परसेंट चीज़ आप लोग देख पा रहे हो। मतलब इतनी चीज़ें हैं यूनिवर्स में, वो सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट है जो भी आप लोग देख पा रहे हो। बाकी आप कहोगे बाकी क्या क्या है, तो सत्ताईस परसेंट तो डार्क मैटर है और अड़सठ परसेंट डार्क एनर्जी है। इसी डार्क एनर्जी को डिटेक्ट किया गया। तो ये डार्क एनर्जी क्या है इसको हम लोग समझेंगे। यहाँ पे डार्क मैटर और डार्क एनर्जी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल सा है। देखो यहाँ पर होता क्या है, जो डार्क मैटर है वो आपस में अट्रैक्ट करता है। आपने लॉ ऑफ अट्रैक्शन सुना होगा, चीज़ें आपस में खिंचती हैं, आपस में एक दूसरे से चिपकती हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये डार्क मैटर है। और डार्क एनर्जी में क्या होता है, डार्क एनर्जी में चीज़ें एक्सपेंड होती हैं, एक दूसरे से भागती हैं, ये इधर भागेगा, ये इधर भागेगा। तो डार्क एनर्जी मतलब यहाँ पर चीज़ों को एक्सपेंड होना। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो सितारे होते हैं, ये सितारे क्यों आपस में नहीं टकराते, क्यों? क्योंकि इनके बीच में डार्क एनर्जी है, ठीक है। चीज़ें यहाँ पर एक्सपेंड हो रही हैं, इनके बीच में डार्क एनर्जी है, इस वजह से ये दोनों आपस में नहीं टकराते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, ओके। और डार्क एनर्जी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताया गया कि दुनिया भर में लगभग यूनिवर्स लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, यूनिवर्स हमारा लगातार बढ़ रहा है, ऐसा हमारी बिग बैंग थ्योरी बताती है। बिग बैंग थ्योरी क्या बोलती है कि एक छोटा सा एक छोटा सा गोला था, वो गोला फूटा, ऐसे बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, और आज के टाइम पर ये डार्क एनर्जी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। डार्क एनर्जी क्या थी मैंने आपको सब कुछ बता दिया। इसका एक्सपेरिमेंट चल रहा था जीनॉन वन टी, वो भी मैंने आपको बता दिया। एक आर्टिकल हमने फिर उसके बाद डिस्कस किया था कि यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे द हिंदू के अंदर आर्टिकल पब्लिश हुआ था कि आ, हमारी कंट्री के अंदर जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है, मतलब कि जो नक्सलवाद है, ये जो नक्सलवाद का वॉयलेंस होता है, नक्सलवाद हिंसा होती है, थोड़ा सा कम हुआ है, ऐसा हमारा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने बोला था। आर्टिकल अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म करके। यहाँ पर भारत के अंदर ये नक्सलवाद बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, आपको मालूम होगा नक्सलवाद को भारत के अंदर आ, मतलब मतलब ये जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है इसको दुनिया में माओइस्ट बोला जाता है, प्लस भारत के अंदर इसको नक्सल बोला जाता है। अब यहाँ पर जो ये नक्सल है, बेसिकली ये नक्सल वर्ड निकल के कहाँ से आया है, तो वेस्ट बंगाल का एक गाँव है नक्सलबारी, वहाँ से ये शब्द निकल कर आया है। उसके बाद बोला गया आज के टाइम पर बहुत सारे एरियाज़ ऐसे हैं, बहुत सारे एरियाज़ जहाँ पर विकास इतना है नहीं, वहाँ पर भी आपको नक्सलवाद बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, जैसे कि छत्तीसगढ़, ओडिशा और आंध्र प्रदेश, यहाँ पर बहुत ज़्यादा नक्सलवाद है। अब नक्सलवाद होते कौन है, देखो इनकी मेन मांग क्या होती है, जो स्टेट के पास पावर है, जो सरकार है उनको उसको मानते नहीं है ये।
स्टेट की पावर को छीनना चाहते हैं। हथियार पकड़ा देते हैं इनके हाथ में बहुत सारे लोग, और हथियार आने के बाद यहाँ पर ये स्टेट की पावर को पूरी तरह से छीनते हैं, क्योंकि यहाँ पर इनका मानना यह है सरकार नाम का कुछ चीज़ होती नहीं है, सरकार यहाँ पर किसी के लिए काम वाम करती नहीं है। इस वजह से यहाँ पर इनकी डिमांड होती है कि स्टेट की पावर को कैप्चर किया जाए। और आपको मालूम होगा बहुत सारे एरियाज़ जहाँ पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से अफेक्टेड एरियाज़ हैं उनको रेड कॉरिडोर बोला जाता है। आज के टाइम पर भारत के अंदर रेड कॉरिडोर वाला एरिया छत्तीसगढ़ का देखने को मिलेगा, झारखंड का देखने को मिलेगा, कुछ कुछ एरियाज़ यहाँ पर हैं जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पर नक्सलवाद से अफेक्टेड हैं। उसके बाद आप लोग देख पा रहे होंगे जो ये येलो कलर वाले एरियाज़ हैं ये थोड़े बहुत अफेक्टेड हैं, लाल कलर वाले एरियाज़ बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हैं और लाइट येलो वाले एरियाज़ बहुत कम अफेक्टेड हैं, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और आज के टाइम पर भारत सरकार एक इनिशिएटिव चला रही है लगभग नक्सलवाद को ख़त्म करने के लिए, उसमें बहुत सारे इनिशिएटिव हैं। आज के टाइम पर इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया जा रहा है, साथ ही साथ समाधान, ये एक स्कीम है। समाधान यहाँ पर फुल फॉर्म आप लोग देख पा रहे होंगे। समाधान की फुल फॉर्म है smart leadership, aggressive strategy, motivation and training, actionable intelligence, dashboard based key performance indicator, harnessing technology, action plan for each theatre, non access to financing. तो यहाँ पर ये समाधान की फुल फॉर्म है। यहाँ पर ये चलाया जा रहा है ताकि नक्सलवाद है इसको ख़त्म किया जा सके। उसके बाद एक आर्टिकल हमने हाल ही में डिस्कस किया था कि मतलब अभी हफ्ते में ही, पिछले हफ्ते में डिस्कस किया था, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसने एक ग्लोबल एयर क्वालिटी के लिए नई गाइडलाइंस लेकर जारी कर दिया है। द हिंदू का आर्टिकल था, मैं आपको समझाता हूँ डायरेक्टली। तो यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बोला कि दुनिया भर में यहाँ पर देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन साल 2005 में गाइडलाइंस लेकर आया था कि मतलब इसने ये ये लिमिट दी, अगर किसी कंट्री के अंदर किसी जगह के अंदर इससे ज़्यादा यहाँ पर अगर हवा के अंदर पॉल्यूशन है तो वो पॉल्यूटेड एरिया एयर देखने को मिलेगा। हाँ, यहाँ पर और कौन कौन से पॉल्यूटेंट है वो ये सारे पॉल्यूटेंट है, मतलब कि हवा के अंदर अगर ये सारे पॉल्यूटेंट प्रेजेंट होंगे जैसे particulate matter 2.5, particulate matter 10, ozone और उसके बाद nitrogen dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, अगर यहाँ पर ये सारी जो भी हैं ये सब पॉल्यूटेंट हैं, ये कहीं ना कहीं हवा को गंदा करते हैं, प्लस मानव के लिए काफ़ी हद तक यहाँ पर ही खतरनाक हैं, एनवायरनमेंट के लिए भी खतरनाक है। तो डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने साल 2005 में बोला देखो कोई भी एक जगह है जहां पर पी एम 2.5 10 है, 10 तक का परसेंट चल रहा है, 10 मतलब यहाँ पर कितना ये माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर, अगर इतना है तो फिर यहाँ पर वो नॉर्मल जगह है, इससे ज़्यादा है तो फिर वहाँ पर पॉल्यूशन सबसे ज़्यादा है। अब क्या हुआ, इन्होंने यही चीज़ कम करके 2021 में कम कर दिया। इन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो अपना लेवल और ज़्यादा घटा दिया, इसको और ज़्यादा हार्डर बना दिया दूसरी कंट्रीज़ के लिए। इन्होंने बोला अब यहाँ पर जो पी एम 2.5 है अगर 5 होगा तभी वो नॉर्मल हवा है, इससे ज़्यादा होगा तो मतलब हर जगह पॉल्यूशन है। और इसके हिसाब से दुनिया भर में आज के टाइम पर एयर पॉल्यूशन देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर कोई भी ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इसको फॉलो ही करना है। यहाँ पर देखो इसको फॉलो करना कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो आपके ऊपर कोई सैंक्शन वगैरह नहीं लगेंगे यहाँ पर। लेकिन इंडिया कैसे फॉलो करता है, इंडिया के पास खुद के अपने गाइडलाइंस है। इंडिया के पास बॉडी है national ambient air quality standard, जिसको हम लोग N N N A A Q S बोलते हैं। इसके खुद के यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इन्होंने इंडिया ने अपना खुद का टारगेट सेट कर रखा है। इंडिया ने बोला हमारे पास मिनिमम 40 होगा तो नॉर्मल है, ठीक है, पी एम टेन जो है 60 होगा, एन ओ टू फोर्टी होगा। तो यहाँ पर आपको नंबर याद नहीं रखने हैं, इंडिया ने फिलहाल अपना खुद का टारगेट सेट कर रखा है। ओके, एयर पोल्यूशन का ह्यूमन हेल्थ के ऊपर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, आपको मालूम होगा। Heart disease, respiratory system damage होता है, लंग ग्रोथ रुक जाती है, तो ऐसी बीमारियां बहुत सारी देखने को मिलती हैं। प्लस भारत के अंदर आज के टाइम पर बहुत सारे एरियाज है जो कि पॉल्यूटेड है और Bharat one of the most polluted area है दुनिया भर में। तीसरे नंबर पर आता है जहाँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा एमिशन हो रहा है। मुंबई पॉल्यूशन लेवल पर सबसे आगे है, कोलकाता, चेन्नई सबसे ज़्यादा आपको आगे देखने को मिलेंगे जहाँ पर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है। उसके बाद एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि आसाम का जो जुडीमा वाइन राइस है इसको अभी जीआई टैग मिला है, ठीक है। यहाँ पर जुदीमा वाइन राइस बेसिकली एक होममेड राइस है, इसको घर में बनाया जाता है, चावल से बनाया जाता है, ठीक है। आसाम का जो दिमास ट्राइब है वो यहाँ पर इसको बनाते हैं, अब इसी को जीआई टैग मिला है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये आर्टिकल देख पाओगे द हिंदू का है। और एक चीज़ और, आसाम के जो ये राइस वाइन चूडीमा है इसको जीआई टैग मिला है। इसके साथ साथ राजस्थान के अंदर जो सोजत मेहंदी है उसको भी जीआई टैग मिला है। जीआई टैग क्या होता है, बेसिकली एक पहचान दे दी जाती है। मान लो यहाँ पर आसाम का जुदीमा राइस को ये जुदीमा राइस वाइन को ये जीआई टैग मिला, तो मतलब कि यहाँ पर पहचान मिल गई आसाम के अंदर ये चीज़ है जिसको जीआई टैग मिला है। अब यहाँ पर ये अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट है, प्लस उसके बाद दुनिया भर में ये लोग ट्रेड कर सकते हैं इसको लेकर। तो यहाँ पर जो जीआई टैग है बेसिकली इसको गवर्न करता है, इसको भारत के अंदर गवर्न किया जाता है geographical indication of goods registration and protection act के थ्रू, आप लोग को ध्यान रखना है। और यहाँ पर इसका जो रजिस्ट्री ऑफिस है वो चेन्नई के अंदर देखने को मिलेगा। दस साल का वैल्यू पीरियड होता है, मान लो जैसे कि दस साल तक आपको जीआई टैग मिल गया है, अगर आप चाहते हो उसको दस साल बाद रिन्यू करवाना तो वो आप करवा सकते हो। इससे एक्सपोर्ट वगैरह भी इंक्रीज हो जाता है। जुदीमा के बारे में बात करते हैं। जुदीमा बेसिकली एक राइस वाइन है, ठीक है, मतलब चावल से बनी हुई राई वाइन है, यहाँ पर ऐसा बताया गया है। यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो राइस है एक तरीके से स्टिकी राइस है, ग्लूटनस राइस है जिसको हम लोग बोरा बोलते हैं, इसको स्टीम किया जाता है। और फिर उसके बाद जो पुरानी हमारी जड़ी बूटियाँ हैं जिसको हम लोग थेमरा बोलते हैं, इस जड़ी बूटी के साथ मिलाकर ये जुदीमा वाइन बनाई जाती है और ये बनाते हैं दिमास ट्राइब। अब इसी वाइन को जीआई टैग मिला है। आसाम के अंदर बहुत सारी ट्राइब्स जानी जाती हैं, बहुत सारी आपको एक तरीके से आदिवासी लोग मिल जाएंगे, बहुत सारे ग्रुप्स मिल जाएंगे, ठीक है। आसाम के अंदर और क्या क्या चीज़ें हैं जिसको जीआई टैग मिला है, तो साल दो हज़ार बीस के अंदर जो वहाँ का काजी नींबू है, ये एक तरीके से नींबू है जिसको लेमन बोलते हैं, उसको जीआई टैग मिला है। दो हज़ार उन्नीस में जो चोकुबा राइस था आसाम का, उसको भी जीआई टैग मिला है। तो एक कुछ जीआई टैग वाले चीज़ें और हैं आसाम के अंदर जिसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। देन उसके बाद एक टेम्पल चर्चा में था, श्री पद्मनाभ स्वामी टेम्पल। यहाँ पर यह भारत का सबसे अमीर टेम्पल है जिसका इमेज आप लोग देख पा रहे होंगे। इस टेम्पल के अंदर यहाँ पर एक केस देखो लंबा समय से चल रहा है। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने देखो यहाँ पर बोला है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक प्ली हुई थी। देखो सुप्रीम कोर्ट के अंदर यहाँ पर एक पिटीशन डाला गया कि हमारे ऊपर ऑडिटिंग ना करो। यहाँ पर देखो बोला यह जा रहा है कि जो ये टेम्पल है श्री पद्मनाभ स्वामी टेम्पल, इसके ऊपर ऑडिटिंग की जाएगी। ऑडिटिंग मतलब चेक किया जाएगा पिछले पच्चीस सालों में इन्होंने कितना खर्चा किया है, कितना पैसा कहाँ कहाँ पर गया है। ये लोग सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे कि देखो ऐसा ना करा जाए, ठीक है, हमारा कोई लेना देना नहीं है इससे। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला होगा, ये ऑडिटिंग होगी, इस वजह से ये चर्चा में था। तो ये टेम्पल भी चर्चा में है, तो टेम्पल के बारे में ज़रूर ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पर अगर हम बात करें हिस्ट्री की, तो ये टेम्पल लगभग एट्थ सेंचुरी के आसपास का बना हुआ है और जो आज के टाइम का स्ट्रक्चर है, जो ऐसा स्ट्रक्चर आज के टाइम का है, ये लगभग एटीन सेंचुरी में बनाया गया था, जो त्रावणकोर महाराजा मारथंडा वर्मा थे, इनके द्वारा ये बनाया गया था।
ये जो टेंपल है ये एक तरीके से unique Chera style of architecture में बनी हुई है। इन यहाँ पर जो मेन भगवान है वो लॉर्ड विष्णु हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद बोला गया है कि लगभग देश पूरे पूरे दुनिया में 108 यहाँ पर पवित्र मंदिर हैं जो कि वैष्णविज्म वैष्णविज्म से बिलोंग करते हैं, जहाँ पर विष्णु जी आपको देखने को मिलेंगे। उसमें से एक वन ऑफ द टेम्पल ये भी आपको देखने को मिलेगा। ये जो टेम्पल है लगभग 2011 से चर्चा में है। 2011 में क्यों था चर्चा में? क्योंकि यहाँ पर एक लाख करोड़ रुपए का कुछ ट्रेजर मिला था, कुछ खजाना मिला था। और आप कह सकते हो अभी यहाँ पर इस पूरे के पूरे मंदिर के अंदर लगभग छः वॉल्ट है, छः तहखाने हैं, जिसमें से पाँच तहखाने खोल चुके हैं, एक तहखाना बचा है और एक तहखाना यहाँ पर यह वाला खुलना बाकी है। ऐसा बताया गया है कि अगर इसको खोल देंगे तो इंडिया को लगभग यहाँ मतलब कि अगर इस तहखाना को खोल दिया जाए इसमें से इतना माल निकलेगा कि भारत को लगभग दस साल तक चलाया जा सकता है। तो यहाँ पर इसके बारे में एक आर्टिकल आया था। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था एक अभ्यास के बारे में, सूर्य किरण 15 यहाँ पर ये अभ्यास हुआ था। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ ये जो अभ्यास है ये पंद्रहवां एडिशन था, ठीक है। अब ये जो पंद्रहवां एडिशन था ये ये हुआ है बेसिकली इंडिया और नेपाल के बीच में, और कहाँ पे हुआ है? इंडियन स्टेट ऑफ उत्तराखंड के अंदर। उत्तराखंड के अंदर जो जगह है पित्तौड़गढ़, वहाँ पर यह अभ्यास हुआ था। नेपाल यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, नेपाल की कैपिटल आपको काठमांडू देखने को मिलेगी। नेपाल एक काफ़ी लंबा बॉर्डर शेयर करता है भारत के साथ। ये बाइनुअल एक्सरसाइज है, दोनों कंट्रीज़ के बीच में एक्सरसाइज हुई है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि दोनों कंट्रीज़ की जो मिलिट्री रिलेशन है वो ग्रो हो जाए, दोनों के बीच में जो एक तरीके से कोऑपरेशन है वो और ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ नजर आए। और ध्यान रखना ये पंद्रहवां एडिशन है, इससे पहले चौदहवां एडिशन हुआ था, वो कहाँ पे हुआ था? वो नेपाल के अंदर जो सलझंडी है वहाँ पर हुआ था साल दो हज़ार उन्नीस में। आगे बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि जो गवर्नमेंट है, एक गवर्नमेंट एड होता है वो नॉट अ फंडामेंटल राइट है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर आप कह सकते हो आर्टिकल ये एक तरीके से दिया था और द हिंदू ने इस आर्टिकल को पब्लिश किया कि सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर ये बोल दिया कि देखो यहाँ पर होता क्या है, बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन होते हैं। एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जैसे कि मदरसा वगैरह ऐसे इंस्टीट्यूशन होता है जिस पर सरकार यहाँ पर एड प्रोवाइड करवाती है। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये सरकार को एड प्रोवाइड करवाने का काम ये कोई फंडामेंटल राइट नहीं है, मतलब सरकार की मर्जी है, अगर आपको रिलैक्सेशन देती है तो अच्छी बात है, अगर सरकार पैसा नहीं दे पाती है तो यहाँ पर आप लोग ये नहीं कह सकते कि हमें पैसा सरकार नहीं दे रही है, क्योंकि यहाँ पर ये कोई फंडामेंटल राइट नहीं है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला। सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये सरकारी पॉलिसीज़ हैं, पॉलिसीज़ बदलती रहती हैं, जब जब ज़रूरत होगी तब यहाँ पर दिया जाएगा, मतलब आप सरकार के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं उठा सकते। सरकार अगर देना चाहती है एड तो दे सकती है, नहीं देना चाहती तो नहीं दे सकती है, लेकिन आप सरकार के ऊपर क्वेश्चन नहीं उठा सकते क्योंकि ये आपका फंडामेंटल राइट नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला था, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आप लोगों को पता होंगी, मैंने डिटेल में समझाया था। फंडामेंटल राइट आपको बारह से पैंतीस तक देखने को मिलेगा, लेकिन आर्टिकल 31 फंडामेंटल राइट नहीं है। अब आर्टिकल 31 फंडामेंटल राइट क्यों नहीं है, नीचे कमेंट सेक्शन बताना, कहां पर इसको दिया गया है ये भी नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। उसके बाद एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के बारे में।
अभी यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर कहाँ पे गए थे? अलीगढ़ गए। अलीगढ़ में जाकर जो महाराजा महेंद्र प्रताप सिंह है उनके नाम पर एक तरीके से एक यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किया। उसके बाद उत्तर प्रदेश के अंदर Uttar Pradesh defence industrial corridor के ऊपर काम करने के लिए यहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया है। आपको मालूम होगा यहाँ पर जो ये कॉरिडोर है बेसिकली उत्तर प्रदेश के अंदर, ये उत्तर प्रदेश का मैप है, यहाँ पर ये कॉरिडोर छः जगह को कनेक्ट करने वाला है, छः बड़ी बड़ी जगह को कनेक्ट करेगा, जैसे अलीगढ़ को, आगरा को, झांसी को, चित्रकूट को, कानपुर को और लखनऊ को, इन छह जगहों को कनेक्ट करेगा। इस प्रकार से यहाँ पर ये डिफेंस कॉरिडोर बनाया जा रहा है। अब यहाँ पर ये जो कॉरिडोर होगा, यहाँ पर जगह जगह पर डिफेंस इक्विपमेंट्स बनाए जाएंगे, डिफेंस प्रोडक्शन होगा और इन प्रोडक्शन के साथ साथ यहाँ पर इन एरियाज की कनेक्टिविटी होगी। इसको हम लोग डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बोलते हैं। और आपको मालूम होगा भारत के अंदर जो डिफेंस कॉरिडोर है, एक तो यूपी के अंदर आ रहा है और दूसरा तमिलनाडु के अंदर आपको ये डिफेंस कॉरिडोर देखने को मिलेगा। तो दो कॉरिडोर हैं भारत के अंदर ये डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, एक तो यूपी के अंदर आ रहा है, दूसरा तमिलनाडु के अंदर है। तमिलनाडु के अंदर लगभग ये पांच एरियाज को कनेक्ट करता है, एक होसुर, चेन्नई, सालेम, कोयम्बतूर और तिरुचिरापल्ली, ठीक है। और इस कॉरिडोर का उद्घाटन साल 2019 में ही हो गया था, तो आप लोग को एक छोटा सा आइडिया इसके बारे में रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, वहां पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने हाल ही में एक स्पीच दी है। उस स्पीच में क्या क्या बताया मैं आपको बताऊंगा, तो आपको ध्यान रखना है। लगभग ये छिहत्तरवां यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का इवेंट हुआ था, यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर गए, काफ़ी कुछ डिस्कशन किया। उससे पहले समझ लो ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली होती क्या है। देखो यहाँ पर ये बेसिकली एक जनरल असेंबली है और एक तरीके से ये यूनाइटेड नेशन का ही मेन ऑर्गन है, यूनाइटेड नेशन का ही पार्ट है। By the way United Nation के कितने ऑर्गन्स है, कौन कौन से, नीचे कॉमेंट सेक्शन बताना। ये लगभग मैं तीसरी बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। तो यहाँ पर जो ये यूनाइटेड नेशन बॉडी है इसके अंदर आपको 193 मेंबर्स देखने को मिल पाएंगे। और यहाँ पर और आप कह सकते हो कि ये जो मेंबर्स हैं ये आपस में मिलकर बहुत सारे डिसीजन लेते हैं, जो मैटर्स होते हैं जैसे कि पीस को लेकर, सिक्योरिटी को लेकर, इन सारे मैटर्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं। प्लस उसके बाद वोटिंग वगैरह होती है यहाँ पर। आज के टाइम पर जो यूएनजीए के मिनिस्टर हैं वो मालदीव्स के फॉरेन मिनिस्टर देखने को मिलेंगे अब्दुल्ला शाहिद, ये यूएनजीए के प्रेसिडेंट हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और यहीं पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जाकर बहुत कुछ बोला है, जैसे इन्होंने बोला जो आज के टाइम पर आतंकवाद काफ़ी हद तक बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, आतंकवाद को हम लोग टैकल करेंगे। उसके बाद इंडिया की इंपॉर्टेंस आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा है, इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी बन चुका है, ये इन्होंने स्टेटमेंट में बोला था। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि इंडिया के अंदर बहुत सारे लोग जिनके पास घर नहीं था उनको घर मिल चुका है, उनको घर प्रोवाइड किया गया है। बहुत सारे लोगों को फ्री में हेल्थ सर्विस मिल रही है और बहुत सारे लोगों को और बहुत सारे फ़ायदे मिल रहे हैं, लोगों के घर तक पानी पानी पहुंचा दिया गया है। तो इंडिया के अंदर बहुत सारे डेवलपमेंट हुआ है, इंडिया ग्रो होगा तो दुनिया ग्रो होगी, ऐसा यहाँ पर इनका स्टेटमेंट देखने को मिला था। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चाइना ने क्वेश्चन उठाया इंडिया के ऊपर, क्योंकि इंडिया क्या कर रहा है, अग्नि फाइव मिसाइल प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है। तो चाइना ने क्वेश्चन उठाया, चाइना ने बोला कि आपको याद है यूएनएससी रिजोल्यूशन 1172, ये जो 1172 वाला यूएनएससी रिजोल्यूशन है ये कहीं ना कहीं इंडिया और पाकिस्तान के ऊपर रोक लगाता है कि यहाँ पर ये लोग न्यूक्लियर टेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान ने 1998 के आसपास न्यूक्लियर टेस्ट किया था। उसके बाद यहाँ पर ये बैठक बैठाई गई, इवेंट हुआ पूरा का पूरा, और यहाँ पर बोला अब यहाँ पर ये न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी क्या हुआ है, आज के टाइम पर भारत अग्नि फाइव मिसाइल तैयार कर रहा है और अग्नि फाइव मिसाइल जो है अपने आप में एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, प्लस इसके अंदर कैपेसिटी है न्यूक्लियर वॉरहेड की।
ठीक है, यहाँ पर न्यूक्लियर वाली इसके अंदर कैपेसिटी है, तो इसी चीज़ को देखते हुए चाइना क्वेश्चन उठा रहा है कि आपने U N S C one one C seven two का वॉयलेशन किया है। ठीक है, तो आप कह सकते हो जो अग्नि फाइव मिसाइल है, आपके इसके बारे में ध्यान रखना। अग्नि फाइव मिसाइल को डेवलप किया गया है एक प्रोग्राम के अंडर में, उस प्रोग्राम का नाम है integrated guided missile development programme. इस प्रोग्राम की शुरुआत करी थी हमारे doctor A P J Abdul Kalam ji ने, और लगभग यहाँ पर पाँच मिसाइल्स को बनाने का डिस्कशन किया गया, पाँच मिसाइल्स को डेवलप किया गया था इस प्रोग्राम के अंडर में। वो पाँच मिसाइल आप लोग इस पटना के नाम से याद रख सकते हो, और वो पांच मिसाइल का नाम है पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश मिसाइल है। ओके, तो यहाँ पर इसके बारे में आइडिया रखना। हम बात कर रहे हैं अग्नि मिसाइल के बारे में, तो अग्नि मिसाइल आपको वन टू थ्री फोर फाइव वाली भी देखने को मिल जाएगी। अभी यहाँ पर अग्नि पी प्राइम वाला का भी यहाँ पर टेस्टिंग हो चुकी है, आपको मालूम होगा। और यहाँ पर कुछ ये इस प्रकार की मिसाइल है जिनके अंदर खुद के अंदर न्यूक्लियर आर्म्ड पावर वाली देखने को मिल पाएंगी। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, हाल ही में लॉर्ड नटरा लॉर्ड नटराज चर्चा में आए, ऐसा क्यों? अभी आपको मालूम होगा कि यूएस के विजिट पर गए थे हमारे प्राइम मिनिस्टर, और हमारे प्राइम मिनिस्टर को लगभग बोला गया 157 जो पुराने ज़माने के हमारे एंटीक्स हैं, हमारी जो स्टैचूज़ वगैरह हैं, वो भारत को हैंड ओवर करे जाएंगे। और ये जो स्टैचूज़ वगैरह हैं ये चोरी करके यूएसए में पहुंचाए गए थे, स्मगल करे गए थे यूएसए में। ठीक है, अब यहाँ पर इन सारे स्टैचूज़ को भारत के अंदर दिया जाएगा, भारत को हैंड ओवर करे गए हैं वन फिफ्टी सेवन एंटीक्स, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे। तो इसी चीज़ को देखते हुए ये आर्टिकल आया था कि यहाँ पर जो मेन है वो ब्रॉन्ज नटराज फिगर भी है, नटराज फिगर भी आपको देखने को मिलेगी। आपने इतिहास में इस नटराज फिगर के बारे में बहुत पढ़ा होगा। यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था इस नटराज फिगर में कितने हाथ हैं। ठीक है, तो चार हाथ आपको दिख रहे होंगे। अब यहाँ पर नटराज फिगर के बारे में आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। ये जो लॉर्ड नटराज है ये एक तरीके से शिव जी का आपको स्टैचू देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये बिल्कुल एग्जैक्टली ये लॉर्ड नटराज का स्टैचू देखने को मिल रहा होगा। ये जो ड्रम है, इनके हाथ में डमरू है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। इसका मतलब है दुनिया का क्रिएशन करना, दुनिया को बनाना। और ये जो आग है ये एटर्नल फायर है, दुनिया का डिस्ट्रक्शन करना, ये आपको आग देखने को मिलेगी। उसके बाद जो नीचे एक ड्वार्फ, एक बोना दिख रहा होगा, ये बोना इसलिए दिया गया है ताकि ये जो ईगो है, इंसान का ईगो होता है वो नीचे दबा हुआ रह जाता है, ये इस चीज़ को इंडिकेट करता है। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं लॉर्ड नटराज के अंदर, ये आप लोग को ध्यान रखना है। उसके बाद राजाजी टाइगर रिजर्व चर्चा में था। राजाजी टाइगर रिजर्व के बारे में कुछ चीज़ें जान लो, इसकी लोकेशन कहाँ पर है। उत्तराखंड के अंदर हरिद्वार में आपको ये राजाजी टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। ये राजाजी नेशनल पार्क का ही एक तरीके से पार्ट है। उसके बाद राजाजी नेशनल पार्क को बनाया गया था 1983 के साल में, और यहाँ पर आप कह सकते हो कि उसके बाद लगभग टाइगर रिजर्व इसको डिक्लेयर किया गया 2015 में, और ये लगभग फोर्टी एट्थवां टाइगर रिजर्व था। यहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं, बहुत सारे जानवर भी पाए जाते हैं, लगभग पचास प्रजातियाँ पाई जाती हैं मैमल की, tiger, elephant, leopard, Himalayan black bear, ये सारे जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं और इसमें से कहीं ना कहीं टाइगर्स भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। ये हमने डिस्कस किया था। उत्तराखंड के अंदर और भी बहुत सारे एरियाज हैं जो कि प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर में आते हैं, जैसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया, या फिर यहाँ पर Valleys of flower national park and Nanda Devi national park हो गया, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क हो गया, गंगोत्री नेशनल पार्क हो गया, नंधौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया। तो ये कुछ एरियाज हैं जिनको एक तरीके से प्रोटेक्टेड एरिया माना जाता है उत्तराखंड के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कास्ट सेंसस के बारे में, जाति को लेकर जनगणना को लेकर काफ़ी हद तक चर्चा हो रही थी। द हिंदू का आर्टिकल है। यहाँ पर देखो सरकार ने बोला कि अगर आप लोग जाति को लेकर जनगणना करते हो, कास्ट को लेकर अगर आप सेंसस बनाते हो तो वो कहीं ना कहीं बेकार रहेगा, क्योंकि हम लोग साल 2011 में एक सेंसस बना चुके हैं। साल 2011 के अंदर एक सेंसस हुआ था, सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस, और इस सेंसस का कोई फ़ायदा हुआ नहीं, कोई डेटा यहाँ पर बाहर आया नहीं है अभी तक। तो यहाँ पर अब की बार भी अगर आप कास्ट सेंसस करवाते हो तो वो बेकार ही रहेगा। तो मैंने आपको सेंसस के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बताई थी। सेंसस एग्जैक्टली क्या होता है, जनगणना होती है, जो भी जनसंख्या है उनकी पॉपुलेशन को काउंट किया जाता है, कितने लोग कौन हैं, ऐसे काउंटिंग की जाती है ताकि उन लोगों को फ़ायदा प्रोवाइड किया जा सके, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ मिल सके। तो जितना भी जो सेंसस है बेसिकली लगभग यहाँ पर 1951 से सेंसस कंडक्ट हो रहा है, और यहाँ पर जो लेटेस्ट सेंसस है वो लगभग 2011 के अंदर लेटेस्ट वाला सेंसस हम लोग को देखने को मिला था, और लेटेस्ट और लास्ट सेंसस 2011 का ही है। 2021 के अंदर सेंसस अभी तैयार हो रहा है, 2024-25 तक तैयार होगा। उसके बाद सेंसस का जो चर्चा है वो यहाँ पर करंट टाइम से पहले भी एंशिएंट टाइम में भी हुआ करती थी, ऋग्वेदा में भी यहाँ पर मेंशनड है सेंसस के बारे में। अर्थशास्त्र जो कि कौटिल्य जी के द्वारा लिखी गई थी उसके अंदर भी सेंसस के बारे में कुछ चीज़ें मेंशनड है। और मुगल किंग अकबर के टाइम पर भी जो एक रिपोर्ट थी एन ए अकबरी, वहाँ पर भी कहीं ना कहीं सेंसस के बारे में चीज़ें मेंशनड है। आज के टाइम पर मॉडर्न एरा में सेंसस दो प्रकार के देखने को मिलते हैं, एक होता है नॉन सिंक्रोनस सेंसस और एक होता है synchronous census. Non synchronous census जो कि एक छोटे से पार्ट में होता है, सिंक्रोनस सेंसस जो कि ऑल ओवर इंडिया में होता है। तो पहला सिंक्रोनस सेंसस भारत के अंदर हुआ था 1881 में, आपको ध्यान रखना है 1881 में पहला सेंसस हुआ था, और फिर उसके बाद लगातार सेंसस हो रहा है। साल 2021 के अंदर अब ये सेंसस आपको देखने को मिलेगा। सेंसस हर 10 साल में होता है। साल 2021 वाला जो होगा इसके अंदर बहुत सारी डिफरेंट चीज़ें होंगी। अब की बार यहाँ पर यह पूरा का पूरा ऑनलाइन होगा, डिजिटली बेस्ड होगा, मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू यहाँ पर सारी चीज़ें कंडक्ट करवाने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था एक सैटेलाइट के बारे में जिसका नाम है लैंड सैट 9 सैटेलाइट। ये न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि हाल ही में नासा ने इस सैटेलाइट को कर दिया है लॉन्च, और यहाँ पर इस प्रकार से आपको ये सैटेलाइट दिख रही होगी। इस सैटेलाइट का क्या फ़ायदा है मैं आप लोग को बताता हूँ। देखो ये satellite basically earth observing satellite है, मतलब ये क्या करेगी, पूरे पृथ्वी को ऑब्जर्व करेगी। लगभग आप कह सकते हो हर 8 दिन के अंदर ये क्या करेगी, पूरे एरिया का, पूरे दुनिया भर की जो फोटो है वो अपने अंदर रख सकती है और ये सब नासा को फोटो भेजा करेगी। तो यहाँ पर ये अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए सैटेलाइट लॉन्च करी गई है। और यहाँ पर इसको दूसरा क्वेश्चन ये आता है, लैंड सैट 9 क्यों बोला गया है? क्योंकि ये नवी लाइन है, नवी सैटेलाइट है। इससे पहले 1 2 3 4 5 6 7 8 ऑलरेडी भेज चुके हैं, ये नवी सैटेलाइट है। अब आप कहोगे यहाँ पर तो दुनिया भर का, दुनिया भर के लोग क्वेश्चन उठाएंगे कि हमारे राइट टू प्राइवेसी का हनन हो रहा है, यहाँ पर हम, हम लोगों को एक तरीके से हमारे ऊपर निगरानी रखी जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर नासा ने इसका सोल्यूशन ये निकाला, नासा ने सारा जितना भी डेटा है वो सब पब्लिकली अवेलेबल करवा रखा है। जितना भी डेटा नासा के पास आएगा, जितनी भी इमेजेस नासा के पास आएगी वो सब पब्लिकली अवेलेबल है, नासा की वेबसाइट पर मिल जाएगा। कोई भी अगर साइंटिस्ट, कोई भी रिसर्चर अगर चाहता है उस डेटा का इस्तेमाल करना, वो कर सकता है, ठीक है।
तो लैंड सैटेलाइट क्या मतलब है इसका? पूरे अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए सैटेलाइट को लॉन्च लॉन्च किया गया था और इसी प्रकार से यूरोपियन ने भी सैटेलाइट को लॉन्च किया है। आपको मालूम होगा एक है सेंटिनल सैटेलाइट, तो ये सैटेलाइट भी कहीं ना कहीं अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए काम करती हैं। इनको डेवलप किया गया था यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। सेंटिनल सैटेलाइट में भी one two three four five six ये छः सैटेलाइट आपको देखने को मिलेंगी। छः सैटेलाइट को काम अलग अलग दिया गया है। एक काम करेगा वेदर को वेदर को देखने का, एक काम ओशन को मॉनिटर करने का काम करेगा। तो यहाँ पर यह है। अब भारत के पास कौन सी सैटेलाइट है? क्या भारत के पास अर्थ को ऑब्जर्व करने वाली कोई सैटेलाइट है? बिल्कुल। तो भारत ने भी हाल ही में लॉन्च करा था अपना E O S, earth observation satellite zero one. तो ये सैटेलाइट यहाँ पर लॉन्च करी गई थी। ये भी कहीं ना कहीं जो पृथ्वी है उसको एक तरीके से ऑब्जर्व करेगी। तो ये सैटेलाइट थी। इसके साथ साथ भारत के पास और भी बहुत सारी सैटेलाइट्स हैं जो कि कहीं ना कहीं ऑब्जर्वेशन का काम करती हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर हाल ही में जी सेवन की समिट हुई थी, आपको मालूम होगा, और जी सेवन समिट के अंदर सात कंट्रीज कौन कौन सी है, नीचे कमेंट सेक्शन में इनका नाम बता देना। इनके बीच में यहाँ पर डिस्कशन हुआ था कि ये लोग बी थ्री डब्ल्यू इनिशिएटिव को चलाएंगे, build back better world initiative को, और अब यहाँ पर इस इनिशिएटिव को, इस इनिशिएटिव की शुरुआत कर दी गई है, वो इस आर्टिकल के अंदर मैंशन किया गया। इस इनिशिएटिव का मेन काम है जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको काउंटर करना। देखो build back better world three W यहाँ पर जो इनिशिएटिव है, कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो सातों कंट्रीज हैं, ये सातों कंट्रीज मिलकर पैसा लगाएंगी। लगभग 40 ट्रिलियन डॉलर प्रोजेक्ट है ये, और ये पैसा लगाया जाएगा। ये 40 ट्रिलियन डॉलर पैसा कहाँ पर लगाया जाएगा? जो कि कंट्रीज़ जो कि कम, जहाँ पर बहुत कम विकास है, लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ हैं, उनके ऊपर पैसा लगाकर वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करा जाएगा, उनको वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करा जाएगा। क्योंकि आज के टाइम पर क्या होता है, कोई भी कंट्री अगर बेकार हो रही है, जहाँ पर इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, वो चली जाती है चाइना के पास, है ना। अब चाइना के पास वो लोग चले जाते हैं तो क्या होगा, अब यहाँ पर चाइना उन्हें डेट ट्रैप में फंसा देता है, यानी कि उनको वो पैसा काफ़ी दे देता है, फिर वो कंट्रीज़ पैसा चुका नहीं पाती हैं, तो अब वो मुद्दा खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पर जी सेवन कंट्रीज़ भी कहीं ना कहीं उतर रही हैं। जी सेवन कंट्रीज़ भी क्या करेंगी, ये जो पैसा है यहाँ पर बहुत सारा लगाने वाली हैं लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ के ऊपर, ठीक है। चाइना का एक प्रोजेक्ट है belt and road initiative project, कुछ इस प्रकार से दिखता है। चाइना दुनिया भर को कनेक्ट करने की पूरी तरह से कोशिश कर रहा है अपने प्रोजेक्ट के माध्यम से, और यहाँ पर दुनिया भर में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो इसी इन्वेस्टमेंट को टैकल करने के लिए जी सेवन कंट्री ने ये अपना बी थ्री डब्ल्यू इनिशिएटिव चलाया है। ओके, चाइना डायरेक्ट पॉलिसी क्या है मैंने आपको समझा दिया। पैसा देके ये लोग उसको, उस कंट्री को ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब बर्डन क्रिएट कर देते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था डीआरडीओ ने, यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने हाल ही में Akash prime surface to air missile को लॉन्च किया है। अब हाल ही में यहाँ पर डीआरडीओ ने इस मतलब मिसाइल का लॉन्च, इस Akash sorry Akash prime surface to air missile को लॉन्च किया है, तो आपको ध्यान रखना है इस मिसाइल के बारे में। डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है। डीआरडीओ को बनाया गया था 1958 में। और यहाँ पर इस मिसाइल के बारे में बात करें तो इस मिसाइल के अपने आप में एक बहुत बड़ी कैपेबिलिटी देखने को मिलेगा। इस मिसाइल की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है। वो इंपॉर्टेंस क्या है, यहाँ पर एक हाई परफॉर्मेंस मिसाइल है, प्लस यहाँ पर इसको डेवलप किया डीआरडीओ ने। और आप कह सकते हो ये जो मिसाइल है एक तरीके से ये पार्ट है किसका, integrated guided missile development programme का। बिल्कुल ये वही वाला प्रोग्राम है जो कि अभी हमने डिस्कस किया था। ये प्रोग्राम एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा लाया गया था।
पटना, मतलब कि यहाँ पर पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश मिसाइल को डेवलप करने की बात की गई थी। अभी हमने बात करी थी अग्नि मिसाइल के बारे में, अब यहाँ पर आकाश मिसाइल भी चर्चा में था पिछले सप्ताह। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसने यहाँ पे बताया कि दुनिया भर में जो मेनिंजाइटिस है वो बीमारी काफ़ी हद तक देखने को मिलेगी। मेनिंजाइटिस सर में दर्द, सर से रिलेटेड बहुत ज़्यादा बीमारी है। अब यहाँ पर इस बीमारी को टैकल करने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने अपनी स्ट्रेटेजी दी। यहाँ पर आर्टिकल आप देख पाओगे, डाउन टू अर्थ का ये आर्टिकल देखने को मिल पाएगा। यहाँ पर गोल ये सेट किया गया कि हम लोग इस मेनिंजाइटिस बीमारी को ख़त्म करेंगे और एक तरीके से लोग जो है काफ़ी तक बीमार पड़ रहे हैं इस बीमारी से, इसको कम से कम करेंगे, ये हमारा गोल था। बाय the way meningitis क्या होती है, तो मेनिंजाइटिस बेसिकली एक इन्फ्लेमेशन है या फिर एक सूजन हो जाती है हमारे ब्रेन में। एक जो प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन है जो कि हमारे ब्रेन को कवर करता है उसके अंदर सूजन हो जाती है। प्लस यहाँ पर बैक्टीरियल या फिर वायरल इन्फेक्शन देखने को मिल जाता है, इंजरीज की वजह से, कैंसर, सेंट्रल ड्रग्स, इन सब चीज़ों की वजह से आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर जो सूजन है इसी की वजह से ब्रेन के ऊपर काफ़ी बुरा अफेक्ट पड़ता है, ठीक है। और ये फैल भी जाती है बीमारी, और खासकर माँ से अपने बच्चे में फैल जाती है। जब बच्चा जन्म लेता है तो माँ से यहाँ पर इस बच्चे में भी फैल जाती है। और कौन कौन सी वैक्सीन आज के टाइम पर काम कर रही है, बिल्कुल यहाँ पर मेनिंजाइटिस बीमारी को ख़त्म करने के लिए वैक्सीन हमारे पास है कुछ। यहाँ पर मेनिंगोकोकल, हेमोफिलस इन्फ्लुएंजा और न्यूमोकोकल वैक्सीन आपको देखने को मिल पाएंगी, जो कि कहीं ना कहीं इन ये इससे मेनिंजाइटिस बीमारी को टैकल किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था जम्मू एंड कश्मीर के अंदर टनल्स को लेकर काफ़ी हद तक चर्चा हो रही है। जो हमारे union minister for road transport and highway हैं, इन्होंने उद्घाटन किया, अभी नितिन गडकरी साहब ने उद्घाटन किया जोजिला टनल का। तो जोजिला टनल कहाँ पर है? जोजिला टनल आपको जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में देखने को मिलेगा। ये जो टनल है ये श्रीनगर को लद्दाख से कनेक्ट करता है, ठीक है, जोजिला टनल। और यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये टनल अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस उसी के साथ मैंने आपको बताया था जम्मू एंड कश्मीर के अंदर और भी बहुत सारी टनल्स आपको देखने को मिलेंगी। जोजिला के अलावा श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल है, बनिहाल काजीगंज टनल है, जवाहर टनल है, नंदनी टनल्स है और पीर पंजाल रेलवे टनल है। ये सारी टनल्स मैंने आप लोगों को कल ही बताई थी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर करेंगे लेक्चर को समाप्त, क्योंकि ये आर्टिकल जितने भी हैं ये सब मैंने डिस्कस किए थे सैटरडे में, ठीक है। ये आर्टिकल्स मतलब डिस्कस किए गए थे परसों, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली अब क्या है कि सॉरी ये सारे आर्टिकल हमने कल ही डिस्कस किए हैं। तो सैटरडे में हमने ये सारे आर्टिकल डिस्कस किए थे कि यूएस ने अपनी एक रिपोर्ट जारी करी है टेररिज्म के ऊपर। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि कौन सी कंट्री को लेकर यहाँ पर ये टेररिज्म रिपोर्ट जारी करी है। मैं लिखने वाला था उस कंट्री का नाम आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। प्लस उस कंट्री के अंदर कितने आतंकवादी संगठन को यहाँ पर टेररिज्म की तरफ पर इन्होंने एक तरीके से चेतावनी दी है। उसके बाद पीएम पोषण स्कीम के बारे में आपको बताया, आप बता देना पीएम पोषण स्कीम को कौन सी स्कीम से रिप्लेस किया गया है, नीचे कॉमेंट सेक्शन में इसके बारे में बताना। कावेरी रिवर डिस्प्यूट के बारे में कल मैंने आपको डिटेल में समझाया था, ये डिस्प्यूट कौन कौन से स्टेट्स के बीच में है, नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। उसके बाद आपको मालूम होगा जो सी पैक है उसको अफगानिस्तान में बढ़ाने की बात की जा रही है। अगर हम लोग चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को अफगानिस्तान तक बढ़ा देते हैं तो इससे इंडिया को क्या खतरा हो सकता है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू नीचे लिखना। उसके बाद कोविड नाइन्टीन कंपनसेशन को लेकर बातचीत की गई थी कि लगभग आज के टाइम पर बहुत सारे लोग हैं जिनकी कोविड की वजह से डेथ हुई है, उनको पचास हज़ार करोड़ सॉरी पचास हज़ार रुपये तक का यहाँ पर ये एक तरीके से कंपनसेशन दिया जाएगा ताकि वो लोग अपने इस बुरे वक्त से निकल सके। उसके बाद एल्डर लाइन लेकर आई गई है, मतलब जो भी एल्डर पीपल हैं, जो भी एक तरीके से बूढ़े लोग हैं, उनके लिए यहाँ पर उनकी मदद के लिए एक टोल फ्री नंबर लेकर आया गया है, वहाँ पर वो लोग मदद मांग सकते हैं। एक हमने कल ही डिस्कस किया था, आपको मालूम होगा, ठीक है। इस वजह से मैंने इसका रिविजन नहीं किया क्योंकि कल ही हमने इसको पढ़ा है। तो गाइस इसके साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। I hope आप लोगों को सभी आर्टिकल्स का रिवीजन हो गया है अच्छे से। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।